इस वीडियो में हम देखेंगे क्लास टेंथ की एक बहुत ही इंपॉर्टेंट थ्योरम जो कि है थ्योरम नंबर 1.3। तो थ्योरम है हमारी let P be a prime number if P divides a square then P divides a. यानी कि हमने मान लिया कोई एक prime number है जो कि है p, यदि if P divides a square, यदि p a square को डिवाइड करता है, इसका मतलब ये है कि जो p होगा वो a को भी डिवाइड करेगा। Where a is a positive integer, जहां पे a क्या है, एक पॉजिटिव इंटीजर है। तो सबसे पहले मान लेते हैं लेट, लेट एक हमने prime number मान लिया जो कि है a, तो कोई नंबर हमने मान लिया जो कि prime number है a, तो इसके जो फैक्टर्स होंगे यानी प्राइम फैक्टर्स होंगे वो हो जाएंगे हमारे P one comma P two comma P three and P N, यानी इसके प्राइम फैक्टर्स हमने यहाँ पे इसको लिख दिए। अब देखिए यहाँ पे कह रहा है कि यदि हम इसका square करें, तो यदि हम इसका square कर दें तो क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा a into a, a into a। तो इसके अब प्राइम फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, P one, P two, P three, P N. ये तो हमारे a के फैक्टर्स थे ही, इसके अलावा सेकंड बार भी हमारा a आ गया, तो उसके भी फैक्टर्स क्या हो जाएंगे, मल्टीप्लाई में P one comma P two comma P three dash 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 P N, यानी इसके प्राइम फैक्टर्स अगेन हमने यही लिख दिए। अब देखिए ये क्या हो जाएगा, ए square हो जाएगा। तो इसको हम और सिंप्लीफाई वे में लिख सकते हैं, पी वन का square comma P to का square comma P three का square dash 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 P N का square. तो यहां से हमने क्या प्रूव कर दिया कि देखिए यदि P divides a square, यानी P यदि a square को डिवाइड करता है तो P क्या होगा, a को भी डिवाइड करेगा। तो यहां पे देखिए जो P है वो a square को डिवाइड कर रहा है, तो P भी a को भी डिवाइड करेगा। एक एग्जांपल ले लेते हैं, मान लीजिए 81 है, तो 81 के प्राइम फैक्टर्स कितने हो जाएंगे हमारे, 3 मल्टीप्लाई में 3 मल्टीप्लाई में 3 मल्टीप्लाई में 3। तो 3 क्या है, इसका एक फैक्टर है। और इसी तरीके से मान लीजिए अगर 9 हो तो 9 के भी प्राइम फैक्टर्स कितने हो जाएंगे, 3 मल्टीप्लाई में 3। तो यहाँ पे देखिए जब ए square को भी p divide कर रहा है तो a को भी p divide करेगा। तो ये काफी इंपॉर्टेंट थ्योरम है जो हमारे रूट वाले क्वेश्चंस होते हैं, यानी अंडर रूट टू को प्रूव करिए कि रेशनल होता है या अंडर रूट थ्री को प्रूव करिए कि ये रेशनल होता है, उन सब में इस थ्योरम का हम आगे यूज करने वाले हैं। तो thank you for watching this video, मिलते हैं अगले वीडियो में।